हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Magnet Brains Competition पर। मैं आपका मैथ्स मेंटर आपका स्वागत करता हूं, हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर, जहां पर हम आपको प्रोवाइड करते हैं 100% फ्री एजुकेशन, वो भी क्वालिटी कंटेंट के साथ में। आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं time and work and pipe and cistern का डीपीपी लेवल 2। मैं उम्मीद करता हूं कि इसके पहले के time and work and pipe and cistern के जो भी फाउंडेशन वाले सेशन हमने लिए हैं, अलग अलग टॉपिक्स को अलग अलग वीडियोस में कवर किया है, छोटे छोटे चंक्स में आपको वीडियोस प्रोवाइड किए हैं, वो आपने देख लिए होंगे, उससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड हो चुके होंगे। साथ ही साथ इसके पहले जो लेवल वन हुआ था वो भी आपने देखा होगा। अगर ये सब करने के बाद आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको बहुत मजा आने वाला है इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को, और पहला सवाल आपके स्क्रीन पर यह रहा। सवाल को बहुत आराम से, प्यार से, धीरे से पढ़ेंगे, एक बार में पूरे डेटा को कलेक्ट करेंगे ताकि हम समय कम लें सवाल सॉल्व करने में। चलिए, तो सवाल में क्या लिखा है, Anil alone can do a job in 20 days while Sunil alone can do it in 40 days. Anil start the job and after 3 days Sunil joins him. Again after a few more days Bimal joins them and they together finish the job. If Bimal has done 10% of the job then in how many days was the job done? तो यहां पर तीन लोग हैं, अनिल, सुनील और बिमल। अब यहां पर अनिल 20 दिन में काम कर सकता है, सुनील उसी काम को 40 दिन में कर सकता है। इससे हम टोटल वर्क निकाल पाएंगे और इन दोनों की इफिशियंसी, कार्यक्षमता निकाल पाएंगे कि ये प्रतिदिन कितना कार्य करते हैं। अब आपसे बोल रहा है कि अनिल ने काम शुरू किया और 3 दिन बाद जो है वो सुनील उससे जुड़ता है और उसके कुछ दिनों बाद फिर बिमल जुड़ता है। अब इस पूरे सवाल में एक चीज तो क्लियर हो चुकी है कि अनिल जो है वो शुरू से लेकर आखिरी तक था। अच्छा ठीक है सर, आगे बढ़ के समझते हैं। यहां पर लिखा है Bimal has done 10% of the job. Bimal ने 10% जो है जॉब किया, यानी कि टोटल वर्क जितना भी है उसका सिर्फ 10% काम बिमल ने किया है, ठीक है ना। ठीक है सर, आपसे बोला पूरा काम कितने दिन में पूरा होगा, ठीक है, कैसे करेंगे ध्यान से देखेंगे। तो यहां पर लिखा अनिल और सुनील, अनिल और सुनील, तो अनिल का भैया कितना है 20, अनिल का कितना है 20, ये कितना है भाई 40। तो एलसीएम ले लिया कि कितना आ गया सर 40, ये कितना आ गया सर 2, ये आ गया 1। तो ये 2 यूनिट करता है पर डे, ये 1 यूनिट करता है पर डे, ठीक है सर। अब यहां पर एक चीज समझो कि जो बिमल है ना उसने सिर्फ 10% काम किया है, तो उसने इसका 10% काम किया है, इसका 10% काम किया है, इसका मतलब बिमल ने, बिमल ने कितना काम किया है, इसका 10% 4 यूनिट काम किया है, 4 यूनिट काम किया है, ठीक है सर, ठीक है सर। अच्छा, अनिल ने स्टार्ट किया था और अनिल ने 3 दिन काम किया शुरुआत में अकेले, तो अनिल 2 यूनिट करता है पर डे, तो अनिल ने, अनिल ने 3 दिन में कितना कर दिया होगा, अनिल ने 6 यूनिट कर दिया होगा, ठीक है सर।
ठीक है सर। अच्छा, अब एक चीज मुझे बताओ कि भैया अगर अनिल ने तीन दिन काम किया तो तीन दिन तक तो अकेले काम उसने कर ही दिया ना, ठीक है सर। उसके बाद कौन जुड़ा? सुनील जुड़ा। उसके कुछ दिनों बाद कौन जुड़ा? बिमल जुड़ा। अच्छा, बिमल ने तो चार यूनिट कर दिया, उसको भूल जाओ। अब ये सोचो कि टोटल चालीस में से छह और चार दस यूनिट तो काम हो चुका, तो बचा कितना? तीस यूनिट। ये जो तीस यूनिट है ये किसने किया? ये किसने किया? बिमल ने किया क्या? नहीं किया। क्यों? क्योंकि उसने जितना भी किया वो तो हम पहले निकाल चुके हैं। फिर किसने किया? मैंने कहा भैया अनिल और सुनील मिलकर कर रहे हैं ये तीस यूनिट। तो अनिल के कितना भैया? दो। सुनील कितना भैया? एक यूनिट। तो टोटल कितना भैया? तीन यूनिट। तो ये कितना हो गया सर? दस दिन लगेंगे। कितने दिन लगेंगे? दस दिन लगेंगे। और ये काम क्या अनिल कर रहा है कि नहीं कर रहा? कर तो रहा है सर। तो अनिल ने दस दिन यहां पर काम किया, हाँ सर, और तीन दिन पहले कर दिया था, हाँ सर। तो तीन और दस मिलाकर कितना हो गया सर? तेरह दिन हो गया। इसका मतलब इस सवाल का सही जवाब कितना है? तेरह दिन। इस सवाल का सही जवाब कितना है? तेरह दिन। बात समझ में आई? कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की है तो बताइए। समझ में आया भाई? कोई दिक्कत कोई परेशानी? अब जैसे कुछ बच्चों को डाउट आ रहा होगा, ध्यान से देखो भैया, देखो यहां पर पहले दिन तीन दिन जो था ना वो सिर्फ अनिल था, ठीक है सर। फिर यहां पर, यहां पर कौन आ गया सर? यहां पर बिमल आ गया। तो यहां पर कुछ दिनों तक कौन होगा सर? अनिल और बिमल काम कर रहे होंगे, ठीक है ना, सॉरी अनिल और सुनील काम कर रहे होंगे, ठीक है। यहां पर तीन दिन तक तो अनिल अकेले काम कर रहा था, उसके बाद सुनील आ गया, तो अनिल और सुनील ने कुछ दिनों तक काम किया होगा, उसके बाद फिर बिमल आ गया, फिर यहां पर कौन काम कर रहा होगा? अनिल, सुनील और बिमल काम कर रहा होगा, ठीक है ना। अच्छा, अब बिमल तो यहां पर आया और बिमल ने कितना काम किया है वो हमें बता दिया उसने। अब हमें यह समझ में आ रहा है कि अनिल यहां भी है, यहां भी है, यहां भी है, नहीं अनिल शुरू से लेकर आखिरी तक है, हाँ सर। तो अगर मुझे मालूम है कि अनिल ने तीन दिन यहां पर काम किया और अनिल ने ये जो काम किया है टोटल ये कितने दिनों में किया, अगर ये पता चल जाए तो आपका काम आसान हो जाएगा, आपका काम आसान हो जाएगा। अब इसमें से, इसमें से आपका चार मिनट तो बिमल ने कर दिया, तो जो भी बचा कितना, छह इधर हो गया, चार यहां पर हो गया, तो जो तीस मिनट बचा वो अनिल और सुनील ने मिलकर किया होगा, यहां और यहां मिलकर किया होगा। बात समझ में आ रही है? तो उसको कितने दिन लगे सर? दस दिन लग गए। अच्छा, तो दस दिन अनिल ने यहां पर काम किया, तीन दिन पहले कर दिया था, तो टोटल काम कंप्लीट करने में उसको कितना समय लगा? तेरह दिन। बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल ये रहा। A tank is fitted with pipes, some filling it and the rest draining it. All filling pipes fill at the same rate and all draining pipes drain at the same rate. The empty tank gets completely filled in 6 hours when 6 filling and 5 draining pipes are on. But this time becomes 60 hours when 5 filling and 6 draining pipes are on. In how many hours will the empty tank get completely filled when 1 draining and 2 filling pipe are on? कैसे करेंगे इस सवाल को? सवाल को पहले समझ लेते हैं कि भैया एक टैंक है जिसमें बहुत सारे Pipes लगे हुए हैं, उसमें से कुछ फिलिंग Pipes हैं, कुछ ड्रेनिंग Pipes हैं, कुछ से पानी आता है, कुछ से पानी जाता है, ठीक है। आपसे बोल रहा है कि जो जिनसे पानी आता है, जिन पाइप से पानी आता है उन सभी पाइप की इफिशियंसी सेम है, और जिन पाइप से पानी जाता है उन पाइप की भी इफिशियंसी सेम है। ठीक है, अच्छा ठीक है सर। अब आपसे बोल रहा है कि भैया अगर छह फिलिंग और पाँच ड्रेनिंग पाइप काम करते हैं तो टैंक जो है वो कंप्लीटली फिल्ड होता है छह घंटे में, बट यही टाइम साठ घंटे हो जाएगा अगर पाँच फिलिंग और छह ड्रेनिंग पाइप साथ में काम करेंगे। आपसे बोल रहा है कि भैया जो एम्प्टी टैंक है वो कितनी घंटे में भर जाएगा अगर एक ड्रेनिंग और टू फिलिंग पाइप साथ में काम करे। यहां पर इसने ये ड्रेनिंग पहले दे दिया और फिलिंग बाद में दिया, तो यहां गलती होती है। ठीक है, ध्यान से देखना। तो अब क्या कर सकते हैं, इस सवाल को ध्यान से देखते हैं। तो मैंने यहां पर कहा कि सर फिलिंग पाइप है और ड्रेनिंग पाइप है, है ना, इससे पानी आता है तो इसकी इफिशियंसी मान ली एक्स यूनिट, इससे पानी जाता है तो इससे इसकी मान ली माइनस का वाई यूनिट, यानी X unit per hour Y unit per hour, आता है जाता है। ठीक है सर, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब क्या कर सकते हैं, अब मैंने ये बोला सर कंडीशन क्या दी है, छह और पांच, तो मैंने कहा भैया ये अगर छह है और ये अगर पांच है तो टाइम जो लगता है वो सिक्स आवर्स लगता है, और यही टाइम आपका सिक्सटी आवर्स हो जाएगा, सिक्सटी आवर्स हो जाएगा अगर हम क्या कर देंगे, क्या कर देंगे, फाइव फिलिंग और सिक्स ड्रेनिंग, तो यानी कि इसको पांच कर देंगे और इसको छह कर देंगे। तो आप कंडीशन लगाते हैं कि भैया इसके हिसाब से अगर बात करें कि छह फिलिंग है उनकी इफिशियंसी एक की इतनी है तो छह पाइप की इतनी हो जाएगी, पांच ड्रेनिंग है एक की इफिशियंसी इतनी है तो पांच की इतनी हो जाएगी और ये माइनस में होगा। ठीक है, टैंक फिल हो गया, हाँ सर हो गया। फिर अगर हम इसके हिसाब से बात करें तो फाइव एक्स हो जाएगा। ठीक है सर, इसके हिसाब से बात करें तो सिक्स वाई हो जाएगा सर। अभी भी टैंक फुल होगा, हाँ होगा, तो यानी कि कैपेसिटी बराबर होगी। ठीक है सर, ये चीज क्लियर हो गई। अच्छा, बट यहां पर जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है सर, छह घंटे लग रहा है, और यहां पर जो टाइम लग रहा है वो कितना लग रहा है सर, साठ घंटे लग रहा है। तो अब इनकी कैपेसिटी सेम हो जाएगी, हाँ सर हो जाएगी। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अब हमने यहां पर ये देखा कि सर छह से ये जाएगा आपका कितनी बार, दस बार। अब अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा six x minus five y is equal to ये कितना हो जाएगा fifty x minus sixty y. ठीक है सर, तो यहां पर ये इसके पास जाएगा तो ये फोर्टी फोर एक्स बन जाएगा और ये इसके पास आएगा तो ये फिफ्टी फाइव वाई बन जाएगा। तो यहां से मैं ये बोल सकता हूं कि x अपॉन वाई जो आएगा वो फाइव अपॉन फोर आएगा। तो x अपॉन वाई यानी कि दोनों Pipes फिलिंग और ड्रेनिंग पाइप की इफिशियंसी का रेशियो फाइव बाई फोर आ चुका है। ठीक है सर, समझ में आ गया, समझ में आ गया। आपसे क्या बोला जा रहा है, आपसे बोला जा रहा है कि अगर एक ड्रेनिंग और दो फिलिंग पाइप साथ में काम करते हैं तो टैंक कितने देर में भरेगा। तो मैंने कहा टैंक की कैपेसिटी को इनकी इफिशियंसी से डिवाइड करना पड़ेगा, नेट इफिशियंसी जो आ रही है। तो मैंने बोला कि यार टाइम कितना लगेगा ये पूछ रहा है, और कैपेसिटी ऑफ टैंक या तो ये ले लो या तो ये ले लो, मैंने वो ले लिया। मैंने कहा six into six x minus five y अपॉन नीचे क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा आपके पास में सर ड्रेनिंग पाइप कितनी है, ड्रेनिंग पाइप कितनी है, तो ड्रेनिंग पाइप तो एक है और फिलिंग पाइप कितनी है, दो है। तो ड्रेनिंग पाइप एक है, ड्रेनिंग पाइप एक है, एक अगर ड्रेनिंग पाइप है तो उसकी एफिशिएंसी तो माइनस वाई थी, ठीक है, और फिलिंग पाइप कितनी है, दो है, तो ये तो कितना हो जाएगा आपका टू एक्स हो जाएगा, ठीक है सर। इससे डिवाइड करना, तो ये नेट एफिशिएंसी आ गई, ये आपका टोटल कैपेसिटी आ गया, टाइम पता चल जाएगा आप। तो मैंने कहा एक्स की जगह क्या करो, फाइव पुट कर दो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका तीस, कलर चेंज करते हैं तो ये हो जाएगा आपका कितना तीस, और ये कितना हो जाएगा बीस, तीस और बीस का डिफरेंस कितना हो गया दस, दस इंटू छः कितना हो गया सर साठ, ठीक है सर। एक्स की जगह पाँच तो दस हो गया, वाई की जगह चार तो चार हो गया, दस में से चार गया तो छः हो गया, तो यहाँ पर टाइम आ जाएगा आपके पास कितना टेन आवर्स, आपके पास टाइम कितना आ जाएगा टेन आवर्स, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की, सिंपल <coughs> सिंपल सवाल था, आसान सवाल था, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं भाई, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए तो ये क्लियर हो गया। तो हमारा जो आंसर है वो कितना है, हमारा आंसर यहाँ पर बी ऑप्शन है, ठीक है। हमारा आंसर क्या है, बी ऑप्शन है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ से इस सवाल का सोल्यूशन हटाते हैं और यहाँ से इसको भी सफाई करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या भाई, humans and robots can both perform a job but at different efficiencies. सही बात है। 15 humans and 5 robots working together take 30 days to finish the job, okay, whereas 5 humans and 15 robots working together take 60 days to finish it, ठीक है। How many days will 15 human working together without any robots take to finish it? तो आपसे क्या बोल रहा है भैया, ह्यूमन और रोबोट की जो एफिशिएंसी है वो अलग अलग है, वो तो हमें पता ही है। 15 ह्यूमंस और 5 रोबोट जब साथ में काम करते हैं तो 30 दिन लगते हैं काम को कंप्लीट करने में, जबकि 5 ह्यूमन और 15 रोबोट जब काम करते हैं तो 60 दिन लग जाते हैं आपको काम कंप्लीट करने में। आपसे बोल रहा है कि अगर केवल केवल और केवल 15 ह्यूमन काम करेंगे तो काम कितने दिनों में पूरा होगा, ठीक है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, हमने बोला यहां पर ह्यूमन और रोबोट्स है ना, तो 15 और 5, तो हमने लिखा भैया यहाँ पर ह्यूमंस और यहाँ पर रोबोट्स, यहाँ पर 15 हैं, इनकी एफिशिएंसी एच मान ली, इनकी एफिशिएंसी आर मान ली, ये 15 है और ये 5 है, ऐसे ही बोला है, है ना, 15 ह्यूमंस और 5 रोबोट्स। कितना समय लग रहा है सर, 30 डेज, 30 डेज। यहाँ पर टाइम कितना लग रहा है, 30 डेज। अब वो क्या बोल रहा है, अब वो बोल रहा है कि अगर यहाँ पर 5 ह्यूमंस और 15 रोबोट्स हो जाए, 5 ह्यूमंस और 15 रोबोट्स हो जाए तो काम कितने दिन में पूरा होगा सर, 60 डेज में पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका 60 डेज, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं हमको। अब आपसे काम किससे करवाना है, 15 व्यक्तियों से करवाना है, 15 ह्यूमन से करवाना है। तो मैंने कहा अगर एक ह्यूमन की एफिशिएंसी एच है, एक रोबोट की एफिशिएंसी आर है, तो इसके हिसाब से 15H plus five R into thirty करेंगे तो काम कंप्लीट होगा। हाँ सर, इसके हिसाब से फाइव एच और फिफ्टीन आर करेंगे तो साठ दिन में काम कंप्लीट होगा। बिल्कुल सर, सही बात है, सत्य वचन। अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर तीस से इसको काटा दो बार, दो अंदर चला गया तो ये कितना हो जाएगा, टेन एच हो जाएगा, ये आपका थर्टी आर हो जाएगा। ठीक है सर, समझ में आ गया। यहाँ पर कितना हो गया, यहाँ पर फिफ्टीन एच हो गया, यहाँ पर फाइव आर हो गया, आपस में बराबर है। ये इधर आएगा तो फाइव एच हो जाएगा, ये उधर जाएगा तो ये पच्चीस आर हो जाएगा। एच इज इक्वल टू हम फाइव आर लिख सकते हैं, यानी कि एक ह्यूमन पांच रोबोट के बराबर, एक ह्यूमन पांच रोबोट के बराबर है। अच्छा, फिर फायदा क्या हुआ, फायदा क्या हुआ रोबोट बनाने का? ठीक है, अच्छा अब आपसे क्या बोल रहा है, how many how many days will 15 humans working together without any robots take to finish it. ठीक है, तो यहां पर हम ये बोल रहे हैं कि भैया अगर 15 पुरुष काम करते हैं, 15 ह्यूमंस काम करते हैं, तो उन्हें कितना समय लगेगा टोटल काम करने में। तो टोटल काम क्या है, टोटल काम ये ले लो, टोटल काम ये ले लो। तो मैंने यहां पर बोला कि अगर मैं यहां पर h में सबको कन्वर्ट कर दूं तो 5r की जगह मैं h लिख सकता हूं, तो 15h प्लस फाइव आर यानी 15h प्लस h यानी कि 16h हो जाएगा, इंटू कितना है, 30 है। तो यहाँ से हमने क्या किया, काटा पीटी मचाना है, तो हमने यहाँ पर लिखा h से h कैंसिल, 15 से ये दो बार कैंसिल हो जाएगा, हाँ दो बार कैंसिल हो जाएगा, तो ये लगेंगे आपको कितने सर, 32 दिन। कितने दिन लगेंगे आपको, 32 दिन, है ना। डेज में चल रहा है अपना सवाल, है ना, डेज में 30 डेज। ठीक है, तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, 32। हमारा आंसर कितना आएगा, 32। आसान सवाल था, बिल्कुल बेसिक सवाल था। अगर आपने बिल्कुल एक प्रोसेस के थ्रू आप यहाँ पर पहुंचे हैं कि आपने सारे जो छोटे-छोटे वीडियोस हमने जो आपको प्रोवाइड किए थे अलग-अलग कॉन्सेप्ट के ऊपर, अगर आपने वो देखकर यहाँ पर डीपीपी वन फिर यहाँ पर पहुंचे हो तो फिर आपको सब कुछ समझ में आएगा। और अगर आप इसको पहली बार देख रहे हो तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी कठिनाई हो रही होगी, क्योंकि जो स्पीड है वो आपको लग रहा होगा इतनी तेजी से भी सवाल हो सकता है। हाँ हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बट उसका एक प्रोसेस होता है। अगर आपने एक प्रोसेस के थ्रू आप यहाँ पहुंचोगे तो आप मुझसे ये पहले सवाल कर चुके होंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे सवाल का जवाब निकाल चुके होंगे मुझसे भी पहले, ठीक है। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक प्रोसेस को फॉलो किया, ठीक है। आप भी करिए, आपको भी फायदा होगा, ठीक है बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं। अब यहां पर नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट सवाल आपसे क्या बोल रहा है कि when they work alone, B needs 25% more time to finish a job than A does. They too finish the job in 13 days in the following manner. A work alone till half the job is done. Then A and B work together for 4 days, and finally B work alone to complete the remaining 5% of the job.
In how many days can B alone finish the entire job. ठीक है भाई, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है ना आपसे, ये बोल रहा है भैया कि अगर ये अकेले अकेले काम करते हैं तो बी को ए के तुलना में 25% ज्यादा समय लग जाता है। ठीक है सर, तो यहां से क्या फायदा हुआ, यहां से ये समझ में आया, यहां से ये समझ में आया कि यहां पर ए है, यहां पर बी है, यहां पर हमने टाइम लिख दिया। 25% ज्यादा टाइम लगता है किसको, बी को, यानी कि 25% का मतलब होता है 1/4, यानी कि इसको अगर 4 दिन लगते होंगे तो इसको इससे एक दिन ज्यादा लगता होगा, तो इसको कितने दिन लगते होंगे, 5 दिन लगते होंगे, हमने ऐसा माना है। तो इनके टाइम का जो रेशियो है ना वो फोर इज टू फाइव है। आप इसको ऐसे भी मान सकते हो कि अगर इसको 100 दिन लगते होंगे तो इसको इससे 25% ज्यादा लग रहे होंगे, यानी 25 जोड़ दो तो ये 125 हो जाएगा, फिर 25 से इसको कैंसिल करो तो ये 4 और 5 से जाएगा। ठीक है ना, ठीक है सर, समझ में आ गया। तो ये सर टाइम का रेशियो आ गया। अगर टाइम का रेशियो आ चुका है तो इफिशियंसी का रेशियो तो इन्वर्सली होता है ना। हाँ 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 हाँ, बताया बताया आपने बताया, ठीक है। अब आपसे क्या बोल रहा है कि भैया ये दोनों साथ में काम करते हैं तो 13 दिन में काम कंप्लीट होता है, बट किस तरह से काम कंप्लीट होता है, इस तरह से काम कंप्लीट होता है कि भैया ए ने अकेले काम किया है, आधा काम किया है, जब तक आधा काम नहीं हुआ तब तक ए अकेले काम कर रहा है, यानी कि टोटल काम आपका ये है। ये मान लेते हैं कि ये आपका 50% काम है, तो 50% काम तो अकेले किसने किया है, ए ने किया है। ठीक है सर। उसके बाद ए और बी साथ में काम करते हैं, कितने दिन तक करते हैं, 4 दिन तक काम करते हैं। तो मैंने मान लिया कि यहां पर ए और बी दोनों साथ में काम कर रहे हैं और कितने दिन तक काम कर रहे हैं सर, 4 दिन तक काम कर रहे हैं। ठीक है सर। उसके बाद फिर अकेले बी कर रहा है और उसने कितना काम किया है, अकेले 5%, यानी कि यहां पर बी ने अकेले काम किया और यहां पर उसने काम कितना किया है, 5% किया। ठीक है सर। अच्छा, 50% यहां हो गया, 5% यहां हो गया, 55% हो गया, टोटल काम कितना, 100%। तो यहां पर बचा कितना, यहां पर बचा 45%, 45%। अब 45% कौन कर रहा है सर, ए और बी मिलकर कर रहे हैं। कितने दिन में, मैंने कहा 4 दिन में। मैंने कहा यार ए और बी की एफिशिएंसी है कितनी, मैंने कहा 5 और 4 9 है, तो 9 यूनिट के हिसाब से 4 दिन में कितना कर देंगे, मैंने कहा 36 यूनिट। तो मैंने कहा भैया अगर 45%, 45% जो है टोटल काम का वो 36 यूनिट के बराबर है, तो भाई 100% काम किसके बराबर होगा, मैंने कहा 100 अपॉन 45 इंटू 36, तो यहां पर कितना हो जाएगा आपका ये 80 यूनिट, कितना हो जाएगा ये आपका 80 यूनिट। तो ये आपका आ चुका है भाई टोटल वर्क, ये कितना आ चुका है टोटल वर्क। जिसको नहीं समझ में आया वो यहां पर समझो कि भैया 40% की वैल्यू अगर 36 है तो 100% की वैल्यू कितनी होगी, मैंने कहा 100, ये 45% है ना, तो यहां पर ये 45 कर लो, तो यहां पर 45% की वैल्यू अगर 36 है तो 100% की वैल्यू कितनी होगी, 100 अपॉन 45 इंटू 36।
ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 9 से 5 टाइम्स, 9 से 4 टाइम्स, 5 से कितना हो जाएगा 20 टाइम्स, 20 इंटू 4 कितना होगा 80 होगा। तो टोटल वर्क कितना हो गया सर 80। ठीक है सर, 80 यूनिट आपका टोटल वर्क हो गया। अब ये जो 80 यूनिट टोटल वर्क है ये किससे करवाना चाहते हैं आप? बोल रहे हैं in how many days B alone finish the entire job. आप ये पूरा काम 80 यूनिट का काम किससे करवाना चाहते हैं आप? बी से कराना चाहते हैं। बी की एफिशिएंसी कितनी है? मैंने कहा 4 यूनिट है, तो 4 से डिवाइड करेंगे कितना आएगा? मैंने कहा 20 आएगा। तो आंसर कितना आ गया 20। बात समझ में आ गया भाई, 20 दिन में काम हो जाएगा अगर बी अकेले काम करता है तो। कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं आप। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलिए इसको हम यहां से हटाते हैं, आगे सवाल पे आते हैं। अब Ramesh and Ganesh can together complete a work in 16 days. तो रमेश और गणेश मिलकर किसी काम को 16 दिन में कर देते हैं। After 7 days of working together, 7 दिनों तक साथ में काम करते हुए, Ramesh got sick and his efficiency fell by 30%। 7 दिन इन दोनों ने साथ में काम किया, उसके बाद रमेश की तबीयत खराब हो गई और वो अपने 30% कम एफिशिएंसी से काम कर रहा है, ठीक है, यानी 70% एफिशिएंसी से काम कर रहा है, ठीक है sir. As a result they completed the work in 17 days, और इस वजह से काम जो है वो 17 दिन में हो रहा है। तो पहले कब हो रहा था? 16 दिन में, अब कब हो रहा है? 17 दिन में। अच्छा, if Ganesh had worked alone after Ramesh got sick, अगर रमेश के बीमार होने पर गणेश को अकेले काम करना होता तो बचे हुए काम को करने में उसको कितना समय लगता? तो बचे हुए काम को याद रखना, बचे हुए काम को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसको करना है? गणेश को करना है, ठीक है सर, ठीक है सर। तो यहां पर हम ये समझते हैं कि रमेश और गणेश ने मिलकर अगर काम किया तो 16 दिन में काम कंप्लीट कर देंगे। तो रमेश की एफिशिएंसी आर मान ली, गणेश की मैंने जी मान ली, साथ में काम करेंगे 16 दिन तक काम कंप्लीट हो जाएगा। तो ये आपका आ गया टोटल वर्क, ठीक है सर। अब इन दोनों ने साथ में कितने दिन काम किया सर? 7 दिन काम किया है। तो मैंने बोला रमेश और गणेश ने 7 दिन काम किया है, उसके बाद रमेश की तबीयत खराब हो गई और वो अपने 30% कम एफिशिएंसी से काम कर रहा है, यानी कि वो काम कर रहा है 0.7 एफिशिएंसी से। और गणेश तो भैया बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया है, और ऐसा करने पे काम कंप्लीट हो रहा है 17 दिन में, है ना, ऐसा करने पे काम कंप्लीट हो रहा है 17 दिन में। तो 7 दिन तो यहां काम हो चुका, तो आप बचे कितने? 10 दिन। तो यहां पर क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको? 10 करना पड़ेगा, ठीक है सर, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब यहां पर क्या कर सकते हैं, कहीं से कर सकते हैं, ध्यान से देखिए। मैंने कहा कि सेवन आर और ये सेवन आर, तो ये कितना हो जाएगा सर? फोर्टीन आर।
फिर ये हो जाएगा सेवन जी और ये हो जाएगा टेन जी, तो ये कितना हो जाएगा sir, seventeen G, seventeen G. यहाँ पर कितना हो रहा है sir, sixteen R plus sixteen G. इधर उधर फेंकेंगे इसको तो यहाँ पर कितना हो जाएगा टू आर और ये कितना हो जाएगा सर जी। तो टू आर जी के बराबर है, या हम ये बोल सकते हैं कि आर अपॉन जी जो है वो वन बाय टू के बराबर। तो दोनों की इफिशियंसी का रेशियो आ गया, दोनों की इफिशियंसी का क्या आ गया, रेशियो आ गया। अब आपसे क्या बोल रहा है, if Ganesh had worked alone, Ramesh के बीमार होने पर, तो हमें गणेश से करवाना है ना, इसका मतलब टोटल जो भी काम होगा, टोटल जो भी काम होगा हमें उसको गणेश की इफिशियंसी से डिवाइड करना पड़ेगा, तब जाके उसका टाइम आ जाएगा जो टाइम हमसे मांगा जा रहा है। ठीक है ना सर, ठीक है सर। तो टोटल काम कैसे निकालेंगे, टोटल काम हम ऐसे निकाल सकते हैं, हाँ ऐसे निकाल सकते हैं। तो मैंने कहा सर आर प्लस जी करेंगे तो वन प्लस टू कितना होगा, थ्री, थ्री इंटू सोलह, यानी कि थ्री इंटू सोलह हमारा टोटल वर्क है। ठीक है सर। और गणेश की एफिशिएंसी क्या ले लें, दो ले लें। गणेश की एफिशिएंसी क्या ले लें भाई, दो ले लें। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा दो। तो यहाँ पर ये दो से कैंसिल होगा तो आठ बार में जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा सर, चौबीस। तो आपका जो आंसर है वो कितना आएगा, चौबीस आएगा। ठीक है, कितना आएगा, चौबीस आएगा। बट यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, इफ गणेश, अच्छा एक गलती कर दी अपन ने, यहाँ रिमेनिंग बोला था, मैंने बोला भी था रिमेनिंग करना है, अरे बाबा क्या करते बाबा आप, अरे अरे ठीक है, यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर आ जाओ। अब यहाँ पर समझो, यहाँ पर समझो, अब यहाँ पर ये समझ में आता है कि सर अगर इन्होंने सात दिन काम किया, इन्होंने सात दिन काम किया तो वन प्लस टू कितना हो गया सर, थ्री हो गया, थ्री सेवन जा कितना हो गया सर, ट्वेंटी वन यूनिट हो गया। तो ट्वेंटी वन यूनिट तो काम कंप्लीट हो चुका, ट्वेंटी वन यूनिट तो काम कंप्लीट हो चुका, तो ट्वेंटी वन यूनिट काम कंप्लीट हो चुका। अच्छा तीन इंटू सोलह करेंगे कितना हो जाएगा सर, अड़तालीस, यानी टोटल वर्क अड़तालीस है, उसमें से इक्कीस यूनिट काम हो चुका, तो बचा कितना सर, सत्ताईस यूनिट। अब ये सत्ताईस यूनिट काम कौन करेगा सर, ये सत्ताईस यूनिट काम अकेले किसको करना पड़ रहा है, गणेश को करना पड़ रहा है। गणेश की इफिशियंसी क्या है, दो है, तो इसको डिवाइड करेंगे तो ये कितना आएगा सर, थर्टीन पॉइंट फाइव आएगा। तो हमारा जो आंसर है वो कितना है, थर्टीन पॉइंट फाइव है। ठीक है, अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, यहां पर जो मैं भूला, यहां पर जो भूला मैं, वो भूला इसलिए क्योंकि अगर मैं ये भूलता नहीं तो आपका ध्यान नहीं जाता। क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी जैसे बहुत सारे बच्चों को डाउट्स आता है, वो बच्चे डाउट्स ग्रुप पे भेज देते हैं डाउट्स, हमने क्लियर कर दिया तुरंत के तुरंत, तो बच्चों को कभी समझ नहीं आता कि एक्चुअली में वो चीज़ क्या थी जिसकी वजह से वो डाउट उनका सॉल्व नहीं हो रहा था, वो खुद सोच नहीं पा रहे थे। अब उनको एक फैसिलिटी है कि यार सामने वाला तो हमें बता देगा, तो उन्होंने सर जरा सा डाउट आया, ग्रुप पे भेजा, डाउट क्लियर हो गया। होता है कि नहीं होता, आपके साथ भी ऐसा होता होगा। मगर अगर आप उस डाउट के साथ थोड़ा सा समय गुजारोगे ना, तो आपने अगर उस डाउट को खुद क्लियर कर लिया तो पेपर के दिन में जो पेशेंस चाहिए होता है हमें सवाल को करने के लिए, वो पेशेंस आपने अपने अंदर डेवलप कर लिया। कई बार क्या होता है ना, हम सवाल को देखते हैं और जैसे जैसे हम सोचते हैं नहीं बन रहा, हम सोचते हैं नहीं बन रहा, सोचते जाते हैं, मगर हो क्या रहा है हमारे अंदर उतना पेशेंस ही नहीं है। पेपर के दिन हम क्या सोचते हैं, वो टिक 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 घड़ी चलती रहती है हमारे दिमाग में, और जैसे लगता है अब अब नहीं हो रहा, आप छोड़ देते हो उस सवाल को, और ऐसे अगर एक दो सवाल हो गए तो आप फिर तुक्का मारने लगते हो। तो अपने अंदर ये डेवलप करो कि अगर किसी भी सवाल को एक बार में पढ़ के वो समझ में नहीं आ रहा है या कोई डेटा हमने गलत ले लिया है तो उसको दोबारा चेक करके सॉल्व करने का जो पेशेंस होना चाहिए वो डेवलप अगर नहीं करोगे तो पेपर के दिन परेशानी होगी। बात समझ में आ गई? तो मैंने जानबूझ के यहाँ पर जानबूझ के यहाँ पर गलती करके आपको बताने की कोशिश की कि यहाँ पर ये चीज मत भूलना कि यहाँ पर आपसे टोटल काम नहीं पूछ रहा, रिमेनिंग काम पूछ रहा है कि रिमेनिंग काम करने में कितना समय लगेगा। बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। आगे बढ़ सकते हैं, नेक्स्ट सवाल पे आए। चलिए तो इसको यहां से रिमूव करते हैं, नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। इसको अच्छे से पढ़ो जल्दी से। चलो अब सवाल में क्या लिखा भैया, a water tank has inlet of two types A and B. Okay, all inlets of type A when open bring in water at the same rate. All inlet of type B when open bring in water at the same rate. ठीक है, the empty tank is completely filled in 30 minutes if 10 inlet of type A and 45 inlet of type B are open, and in 1 hour if 8 inlets of type A and 18 inlets of type B are open. In how many minutes will the empty tank get completely filled if 7 inlets of type A and 27 inlets of type B are open? Simple सवाल है, पढ़ने में टाइम लग रहा है बट है बहुत सिंपल। ठीक है, तो आपके पास में दो टाइप के इनलेट पाइप है, दोनों ही इनलेट हैं, ए और बी टाइप है, दोनों ही इनलेट है, दोनों से ही पानी अंदर की तरफ आता है। बट यहां पर क्या बोल रहा है कि भैया दोनों ही टाइप के जो नंबर ऑफ इनलेट Pipes हैं ए और बी, उन सब की जो इफिशियंसी है टाइप ए की सारे सारे इनलेट पाइप की जो इफिशियंसी टाइप ए की उनकी सेम है, टाइप बी की भी इफिशियंसी सेम है। ठीक है सर, आपसे बोल रहा है कि भैया अगर 10 इनलेट और 10 इनलेट टाइप ए के 45 इनलेट टाइप बी के अगर ओपन होते हैं तो टंकी को भरने में 30 मिनट लगता है, और टाइप ए के अगर 18 और टाइप टाइप ए के अगर 8 और टाइप बी के अगर 18 ओपन होते हैं तो समय कितना लगता है, एक घंटे लगता है। ठीक है सर, तो 10 टाइप ए के 45 टाइप बी के, टोटल टाइम कितना ले रहे हैं, 30 मिनट्स। 8 टाइप ए के 18 टाइप बी के, टोटल टाइम कितना ले रहे हैं, एक घंटा, यानी कि 60 मिनट। तो यहां से हमें ना इनके बीच का जो इफिशियंसी का रेशियो वो पता चल जाएगा। आपसे बोल रहा है कि भैया 7 टाइप ए वाले और 27 टाइप बी वाले अगर साथ में ओपन होंगे तो भैया आपका टैंक कितने देर में भरेगा। ठीक है सर, आसान लग रहा है ये तो सवाल, कठिन तो नहीं लग रहा मेरे को। तो मैंने बोला यहाँ पर कि भैया मेरे पास में टाइप ए और टाइप बी है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया ए और यहाँ लिख दिया बी, फिर यहाँ पर मैंने लिखा 10 और यहाँ पर लिखा मैंने 45, तो यहाँ पर लिखा 45। टाइम कितना लग रहा है सर, 30 मिनट्स लग रहा है, 30 मिनट्स लग रहा है। फिर यहाँ पर ये 60 मिनट लगने लगेगा, 60 मिनट लगने लगेगा। कब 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 लगेगा ऐसा, ऐसा लगेगा आपका जब 8 और 18 हो जाएंगे, 8 और 18, तो ये 8 हो जाएंगे और ये 18 हो जाएंगे। ठीक है सर, तो मैंने कहा अगर इनलेट पाइप की इफिशियंसी जो टाइप ए है उनकी इफिशियंसी अगर मैंने ए मान ली और इसकी मैंने बी मान ली, तो यहाँ पर 10A और 45B, 10A और 45B इंटू थर्टी मिनट्स, और यहां पर इसके हिसाब से करें तो 8A और 18B ये कितना हो जाएगा? साठ मिनट। तो यहाँ से हम अगर काटा पीटी मचाएँ तो यहाँ से ये दो बार में चला जाएगा भाई, ठीक है सर, हो गया। अब यहाँ पर लिखते हैं टेन ए, यहाँ पर लिखा forty five B is equal to ये कितना हो जाएगा? सिक्सटीन ए, ये हो जाएगा सर थर्टी सिक्स बी, ठीक है सर। ये इसके पास जाएगा सिक्स ए बन जाएगा, ये इसके पास आएगा ये नाइन बी बन जाएगा। तो हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि ए अपॉन बी का जो रेशियो वो नाइन बाय सिक्स है, या थ्री थ्री ज़ा थ्री टू ज़ा। ये आपके पास में एफिशिएंसी का रेशियो आ गया ए और बी का। अब आपसे क्या बोल रहा है, ध्यान से देखो, आपसे बोल रहा है टाइप ए के सेवन और टाइप बी के ट्वेंटी सेवन मिलकर काम करेंगे तो टंकी कितनी देर में भरेगी? सात और सत्ताईस है ना, सात और सत्ताईस। तो मैंने कहा भैया टोटल कैपेसिटी जो भी है उसको सेवन ए और ट्वेंटी सेवन बी से डिवाइड करना पड़ेगा, तो आपका टाइम आ जाएगा। आपका क्या आ जाएगा भाई? टाइम आ जाएगा। ठीक है, ठीक है सर, समझ में आ गया। तो ये टाइम आपको निकालना है। ऊपर क्या होना चाहिए? कैपेसिटी। तो कैपेसिटी कैसे निकालें? कैपेसिटी हम इसको ले लें, इसको ले लें, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ten A, ten A plus forty five B और यहाँ पर कितना आ जाएगा? थर्टी आ जाएगा। अब हमें क्या करना है भैया? हमें कुछ नहीं करना, हमें बस ए की जगह तीन और बी बी की जगह दो पुट करना है। तीन पुट करेंगे, देखो टेन इंटू तीन तीस और नब्बे एक सौ बीस हो जाएगा, तो ये एक सौ बीस इंटू तीस हो जाएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सेवन ए, सेवन ए यानी कि इक्कीस, और ये हो जाएगा आपके पास में फिफ्टी फोर, है ना, इक्कीस और फिफ्टी फोर यही होगा। तो ये हो जाएगा आपके पास कितना? सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव, ठीक है सर। और यहाँ पर कितना था? ये तीस था। तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा सर? यहाँ पर मैंने इसको लिख दिया पंद्रह इंटू पाँच, ये हो गया आपके पास एक सौ बीस इंटू तीस। तो यहाँ पर काटा पीटी मचाने का टाइम आ चुका है। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, पाँच से ये जाएगा छः बार, पाँच से ये जाएगा आठ बार, एट सिक्स कितना हो जाएगा फोर्टी एट। तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर्टी एट, ठीक है। आपका जो आंसर आएगा वो कितना आएगा? फोर्टी एट, ये आपका आंसर है, ठीक है भाई। सोल्यूशन को एक बार देख लो, दस टाइप ए वाले, पैंतालीस टाइप बी वाले साथ में काम करेंगे, तीस मिनट में टंकी भर जाएगी। आठ टाइप ए, अट्ठारह टाइप बी साथ में काम करेंगे, साठ मिनट में काम, साठ मिनट में टंकी भर जाएगी। तो मतलब कैपेसिटी ऑफ टैंक आपस में बराबर कर दिया। ए और बी टाइप के जो इनलेट Pipes हैं उनकी इफिशियंसी का रेशियो पता चल चुका। अब टोटल कैपेसिटी को अगर हम सात इनलेट ऑफ टाइप ए और सत्ताईस इनलेट ऑफ टाइप बी की इफिशियंसी डिवाइड कर देंगे तो हमें टाइम पता चल जाएगा कि इनको कितना समय लग रहा है टंकी को भरने में। बात समझ में आ गई, ठीक है भाई, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए तो इसको हम यहां पर साफ कर देते हैं, ठीक है, और यहां पर आते हैं और यहां पर इसको क्लियर करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, इस सवाल की बात करते हैं। A tank is emptied every day, बहुत अच्छा सवाल है ये। A tank is emptied every day at a fixed time point, है ना, एक टंकी जो है वो रोजाना एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पर खाली हो जाती है। Immediately thereafter either pump A और पंप बी और both start working until the tank is full. और जैसे ही टंकी खाली होती है या तो पंप ए या तो पंप बी या तो दोनों काम करना शुरू कर देते हैं और तब तक काम करते हैं जब तक टंकी भर नहीं जाती। ठीक है sir. On Monday A alone completed filling the tank at 8 PM. सोमवार के दिन ए पाइप ए या पंप ए अकेले काम करता है और 8 बजे टंकी भर देता है, 8 बजे तक टंकी भर देता है। टंकी इतने बजे, कितने बजे पता नहीं, इतने बजे टंकी खाली हो गई है और इसके बाद अकेले पंप ए ने काम करना शुरू किया सोमवार के दिन और रात को 8 बजे तक उसने टंकी भर दी। मंगलवार के दिन क्या हुआ भैया? On Tuesday B alone completed filling the tank at 6 PM. मंगलवार के दिन जैसे ही टंकी खाली हुई वैसे ही पंप बी चालू हो गया और उसने 6 बजे शाम तक टंकी भर दी। On Wednesday A alone work till 5 PM. Wednesday के दिन क्या हुआ कि ए ने काम करना शुरू किया और उसने कब तक काम किया? 5 बजे तक काम किया। यानी कि टंकी किसी टाइम पीरियड पे खाली हुई, पंप ए चालू हुआ, अकेले उसने 5 बजे तक काम किया, टंकी को भरा, उसके बाद फिर उसको बंद कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, बी ने अकेले काम किया, पंप बी ने अकेले काम किया 5 बजे से लेकर 7 बजे तक और टंकी भर दी। ठीक है सर, आपसे बोला है at what time was the tank filled on Thursday if both pumps were used simultaneously all along. यानी कि गुरुवार के दिन यदि टंकी को इन दोनों पंप के द्वारा भरा जाएगा तो कितना समय लगेगा या कितने बजे ये टंकी भर जाएगी। एक्चुअल में एक्चुअल टाइम पूछा है आपसे कि एट व्हाट टाइम, है ना, एट व्हाट टाइम. जब ये गुरुवार के दिन पूछ रहा है कि एट व्हाट टाइम जब दोनों पंप्स एक साथ काम करेंगे तो कितने बजे टंकी भर जाएगी। तो बहुत ही अच्छा सुंदर सा सवाल है, बिल्कुल दिमाग वाला सवाल है, है ना, बहुत कठिन सवाल नहीं है, बस दिमाग से सोचना है, आराम से सोचना है, जितना दिमाग आपके पास है उससे ये काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं भाई। तो मैंने ये बोला कि सर यहां पर ए है, यहां पर बी है, पंप ए और बी लिख दिया, यहां पर लिख दिया मंडे, यहां पर लिख दिया ट्यूसडे, यहां पर लिख दिया वेनेसडे और यहां पर लिख दिया थर्सडे। ठीक है सर, मंडे को क्या हुआ है, मंडे को ए ने अकेले काम किया है, मंडे को ए ने अकेले काम किया है और 8 बजे तक उसने टंकी को भर दिया है। तो मंडे को इसने अकेले काम किया और 8 बजे तक टंकी भर दी भाई, है ना, कलर चेंज कर लेते हैं भाई। तो 8 बजे तक उसने टंकी भर दी भाई। मंगलवार को क्या हुआ भाई, मंगलवार को क्या हुआ है, मंगलवार को आपका आ, पंप बी ने काम किया है और उसने शाम को 6 बजे तक टंकी भर दी है, तो ये 6 बजे तक टंकी भर गई। ठीक है भाई। अच्छा, बुधवार को क्या हुआ सर, बुधवार को दोनों ने काम किया है बट ए ने काम किया है सिर्फ 5 बजे तक। तो यहां पर ध्यान देना, यहां पर सिर्फ 5 बजे तक, टिल 5 पीएम, और इसने काम किया है 5 से 7 बजे तक। तो यहां पर हम लिखेंगे 5 पीएम से 7 पीएम तक इसने काम किया। आपसे थर्सडे के बारे में पूछ रहा है कि थर्सडे को कितना समय लगेगा अगर ये दोनों मिलकर काम करते हैं और एक्चुअली कितने बजे टंकी भर जाएगी, ये पूछा गया आपसे। तो मैंने बोला कि यार एक चीज समझो, एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे ना आपकी टंकी खाली हो जाती है, उसके बाद या तो पाइप, या तो पंप ए चालू होता है, या तो पंप बी चालू होता है, या तो फिर दोनों भी चालू हो सकते हैं, ऐसा सवाल में लिखा गया है। तो उस टाइम के हिसाब से अगर हम बात करें कि इस टाइम पर अगर ये टंकी खाली हो गई और फिर पंप बी ने अगर काम किया तो शाम को छह बजे वो टंकी भर देती है, बट अगर पंप ए ने काम किया होता तो रात को आठ बजे आपकी टंकी भरती। इसका मतलब ये हुआ कि खाली होने का टाइम तो सेम ही है, है ना, सेम ही है, बट उसके बाद ये छह बजे भर देता है और ये आठ बजे भर देता है। इसका मतलब ये कि इसके मुकाबले ये दो घंटे ज्यादा ले रहा है। हाँ सर, मतलब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे टंकी खाली हो रही है और पंप ए या तो पंप बी अपना काम करना शुरू कर देंगे। पंप बी करेगा काम तो छह बजे टंकी भर जाएगी, पंप ए करेगा काम तो आठ बजे भरेगी। इसका मतलब ये हुआ कि पंप ए को पंप बी के मुकाबले दो घंटे ज्यादा लगते हैं। हाँ, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका टाइम अगर टी होगा तो इसका टाइम कितना होगा, टी प्लस टू होगा। क्या ये बात समझ में आ गई? अगर इसको टी घंटे लगते होंगे तो इसको इससे दो घंटे ज्यादा लगते होंगे टंकी को भरने में। ये इसके हिसाब से हमें समझ में आ रहा है। हाँ सर, समझ में आ गया। अब हम बात ये करते हैं कि भैया एक चीज मुझे ये बताइए, एक चीज मुझे ये बताइए कि इसने बुधवार के दिन तो सिर्फ पांच बजे तक काम किया है। हाँ, मतलब टंकी का खाली होने का टाइम तो फिक्स है, बट इसने काम करना शुरू किया किसने, पंप ए ने, और उसने सिर्फ पांच बजे तक ही काम किया है, पांच बजे तक ही काम किया है। यहां पर आठ बजे टंकी भर देता था वो। इसका मतलब बुधवार के, मतलब सोमवार के मुकाबले बुधवार को पंप ए ने तीन घंटे कम काम किया। हाँ या ना? बुधवार को पंप ए ने सोमवार के मुकाबले तीन घंटे कम काम किया। हाँ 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 हाँ, इसका मतलब ये हो गया कि अगर इसको टोटल टाइम लगता था टी प्लस टू, तो बुधवार के दिन इसने तीन घंटे कम काम किया, यानी कि इसने कितने घंटे काम किया है, टी माइनस वन घंटे काम किया, टी माइनस वन घंटे काम किया। किसने? पंप ए ने। अच्छा, किस दिन? अरे बुधवार के दिन भाई। अच्छा ठीक है सर। अगर बुधवार के दिन हम बात करें पंप बी के बारे में तो इसने कितने घंटे काम किया? मैंने कहा सर इसने सिर्फ दो घंटे काम किया, सिर्फ और सिर्फ दो घंटे काम किया। ठीक है, तो यहां पर लिख दिया दो घंटे। किसने काम किया है सर? पंप बी ने काम किया। ठीक है सर, समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब आप ये सोचो कि अगर पंप ए को टोटल इतना टाइम लगता है टंकी को भरने में, तो उसने इतने घंटे में कितना भर दिया होगा, कितना भर दिया होगा? मैंने कहा भाई एक चीज समझो, अगर टी प्लस टू आवर्स में आप total capacity of the tank जो है वो भर सकते हो, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप t माइनस वन आवर में जो आप भर रहे होगे वो टोटल कैपेसिटी का कितना होगा, t minus one upon t plus two times होगा। जो भी टोटल कैपेसिटी होगी उसका इतना पार्ट ही आप भर पाओगे। बात समझ में आ रही है? जैसे आप किसी टंकी को 10 घंटे में भर सकते हो तो 5 घंटे में कितना भरोगे, पांच अपॉन दस, यानी कि आधा ही भर पाओगे। हाँ, तो मतलब t प्लस टू घंटे में अगर आप टोटल कैपेसिटी ऑफ टैंक जो भर सकते हो, t माइनस में t माइनस वन घंटे में कितना भरोगे, t minus one upon t t plus two into total capacity. अच्छा सर, समझ में आ गया। तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि भैया यहां पर हम लिखेंगे t minus one upon t plus two, ठीक है सर। और हमें यह मालूम है कि इसको टोटल टाइम लगता है t, total capacity of tank को भरने में इसको टाइम लगता है t। तो अगर t घंटे में ये पूरा टैंक भर सकता है तो दो घंटे में कितना भरेगा, टू बाई टी। मैंने कहा अच्छा, तो ये हो गया टू बाई टी, और ऐसा करके टैंक क्या हो जाएगा, भर जाएगा। हमने मान ली टैंक की कैपेसिटी वन यूनिट, ठीक है सर, समझ में आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब अपन इसको क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे सर? अरे एलसीएम लेंगे और क्या करेंगे, यहां पर हो गया cross multiply t square minus t plus ये इधर मल्टीप्लाई होगा तो कितना हो जाएगा, टू टी प्लस फोर, नीचे कितना हो जाएगा सर, यहां पर हो जाएगा आपके पास t square plus two t is equal to यहां पर कितना है सर, वन है। ठीक है सर, यहां पर आ जाओ, यहां पर आ जाओ। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसको यहां पर ले जाता हूं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा टी स्क्वायर, टू टी में से टी गया तो कितना बचेगा सर, टी बचेगा, प्लस फोर बचेगा, इज इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, यहां पर ये हो जाएगा t square plus two t. तो यहां पर हम काटा पीटी मचा सकते हैं, बिल्कुल मचा सकते हैं। तो मैंने कहा यहां से टी स्क्वायर टी स्क्वायर जाएगा, ये इसके पास जाएगा तो टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, फोर, टी की वैल्यू फोर आ गई, यानी कि चार घंटे, टी की वैल्यू आ गई चार घंटे। इसका मतलब पंप बी को टंकी को भरने में कितने घंटे लगते हैं, मैंने कहा चार घंटे लगते हैं, और इसको कितने लगते होंगे फिर सर, छह घंटे लगते होंगे। ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया कि टंकी को भरने के लिए पंप ए को लगते हैं छह घंटे, पंप बी को लगते हैं चार घंटे। अब एक चीज बताओ, अगर ये छह घंटे लेता है और आठ बजे भर रहा है टंकी को, यानी कि टंकी कब खाली होगी, दो बजे। अरे दो प्लस छह आठ हुआ ना, अरे हाँ हाँ हाँ, इसके हिसाब से देख लो, अगर ये चार घंटे लेता है और छह बजे शाम को भर देता है, इसका मतलब टंकी कब खाली होगी, दो बजे। अरे टंकी खाली होने का टाइम तो फिक्स है, तो टंकी दो बजे खाली हो गई भाई साहब। अब आपसे क्या पूछ रहा है कि गुरुवार के दिन अगर ये दोनों ही साथ में काम करते हैं, टंकी खाली होने के बाद दोनों ही साथ में काम करते हैं, तो कितने बजे टंकी भर जाएगी। मैंने कहा भाई एक चीज ये समझो कि इसको लगते हैं छह घंटे, इसको लगते हैं चार घंटे, तो हमने मान लिया कि जो कैपेसिटी है वो कितनी है टैंक की, बारह, और ये इफिशियंसी दो और ये इफिशियंसी तीन, तो मिलकर अगर करेंगे तो पांच, तो बारह अपॉन पांच करने पे कितना आएगा सर, two point four hours. Two point four hours क्या होता है सर, दो घंटे चौबीस मिनट लगेंगे।
और कितने बज जाएंगे टंकी भरते भरते? मैंने कहा सर टंकी खाली हुई थी दो बजे, उसके दो घंटे चौबीस मिनट बाद टंकी भरेगी। दो बजे के बाद दो घंटे चौबीस मिनट बाद क्या टाइम हो रहा होगा? मैंने कहा चार बज के चौबीस मिनट। अच्छा तो हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा? मैंने कहा चार बज के चौबीस मिनट होगा हमारा आंसर, ये हमारा सही जवाब होगा। तो बहुत ही शानदार, जानदार, बहुत ही अच्छा सवाल है। इस तरह के सवाल अगर पेपर में आते हैं तो ये उन्हीं बच्चों से बनेंगे जिन्होंने इन सब सवालों की प्रैक्टिस की हुई है, ठीक है ना। मैं हमेशा कहता हूं कि ट्रेनिंग होती है, जब आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हो ना तो आप ट्रेनिंग कर रहे होते हो। आपने अपने माइंड को जिस हिसाब से ट्रेन कर लिया है ना, आप पेपर के दिन वैसा ही बिहेव करने वाले हो। उस दिन दही शक्कर खाने से कुछ नया नहीं कर लोगे आप। तो इसलिए ट्रेनिंग के दौरान जितना अपने साथ एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, जितनी आप मेहनत कर सकते हो, जितना आप सीख सकते हो, जितना आप एक्सप्लोर कर सकते हो, उतना आपके लिए फ्यूचर जो है आपका ब्राइट होगा, ठीक है। पेपर के दिन आपको उतना कम डर लगेगा, है ना। आप पेपर में उतना अच्छा कर पाओगे जितना आपने अपने आप को ट्रेन कर लिया होगा, ठीक है ना। जितना आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, जितना अपने साथ आप चीजें सीख सकते हो उतना करो, क्योंकि पेपर के दिन आपके पास में वो जो चांस आता है वो साल में एक बार आता है। अगर उस दिन आपसे चूक हो गई, गलती हो गई, तो आपका पूरा एक साल फिर से खराब हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए अच्छे सवाल करो, कम पढ़ो, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, कम पढ़ो, मगर जो पढ़ो वो बहुत अच्छा कंटेंट होना चाहिए, सही होना चाहिए, रिलेवेंट होना चाहिए, तभी आपके पेपर में अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। चलो, तो ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मेरे ख्याल से थोड़ा सा बड़ा सवाल था, सवाल को पढ़ के एक बार में सवाल समझ में नहीं आएगा, ये भी मुझे मालूम है, बट मैंने कोशिश की आपको इसको बेहतर तरीके से समझाने की, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और इसको पहले साफ कर देते हैं। साफ सफाई का बहुत ध्यान रखना है हमें। हम आगे बढ़ते हैं, इसको भी हम साफ कर देते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट सवाल की। A person can complete a job in 120 days. एक व्यक्ति किसी कार्य को 120 दिन में कर सकता है। He works alone on a day one, अकेले काम करता है पहले दिन। On day two he is joined by another person who also can complete the job in exactly 120 days. दूसरे दिन एक व्यक्ति उससे जुड़ जाता है और वो व्यक्ति की जो क्षमता है, इसका मतलब यही हुआ कि उसकी जो क्षमता है वो भी इसके बराबर है, क्योंकि वो भी 120 दिन में काम कंप्लीट कर सकता है, ये भी 120 दिन में काम कंप्लीट कर सकता है, यानी कि जो जुड़ रहा है उसकी एफिशिएंसी क्या है, सेम है। अच्छा, on day three they are joined by another person of equal efficiency, यानी कि अब इसका मतलब ये समझ में आ गया कि हर दिन एक व्यक्ति जुड़ रहा है ग्रुप से और हर एक व्यक्ति की एफिशिएंसी क्या है, सेम है। अच्छा, पहले दिन एक आदमी था, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, फिर चार, फिर पांच, फिर छह, ऐसे और ऐसे काम करते करते like this every day a new person with the same efficiency joins the work, how many days are required to complete the work. तो अगर इसी तरह से हर दिन एक नया व्यक्ति जुड़ता है जिसकी एफिशिएंसी सेम है, तो बताइए इस तरह से काम कितने दिन में पूरा होगा, ये आपसे पूछा गया। मैंने कहा भैया एक आदमी एक दिन में एक यूनिट करता है। अगर एक आदमी एक दिन में एक यूनिट करता है तो 120 दिन में कितना कर देगा? मैंने कहा 120 यूनिट कर देगा, यानी कि 120 यूनिट जो है वो मेरा टोटल वर्क है, ये मेरा टोटल वर्क है। अब पहले दिन तो एक ही आदमी था, दूसरे दिन दो आदमी हो गए, तीसरे दिन तीन आदमी हो गए। अगर एक आदमी था उसकी इफिशियंसी एक होगी, दो आदमी थे तो दोनों की एक एक तो मिलकर दो हो गई, तीसरे दिन तीनों तीनों की एक एक जोड़कर तीन हो गई। तो इस दिन एक यूनिट काम हुआ, फिर दो यूनिट काम हुआ, फिर तीन यूनिट काम हुआ, फिर चार हो जाएगा, फिर पांच हो जाएगा। ऐसे करते करते मान लो एन लोग काम कर रहे हैं। अगर एन लोग काम कर रहे हैं, हर एक व्यक्ति एक यूनिट काम करता है, तो एन लोग काम करेंगे तो उस दिन एन यूनिट हो जाएगा। और ऐसे जोड़ते जोड़ते ये काम कितना होना चाहिए, टोटल वर्क के बराबर होना चाहिए, जो कि कितना है 120 हो गया। अब ये तो एक से लेकर एन तक कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर का क्या हो गया, सम हो गया। इसका मतलब इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है, n n plus one upon two is equal to one twenty. अब यहां पर क्या होगा, n into n plus one is equal to कितना, 240। अब ऐसे दो नंबर सोचो जिसके बीच में एक का डिफरेंस हो और मल्टीप्लीकेशन करने पे 240 आता हो। मैंने कहा भैया ज्यादा मत सोचो, 15 इंटू सोलह है, 15 इंटू सोलह करोगे 240 आ जाएगा। अच्छा, तो हमें क्या बताना था, हमें बताना था कि भैया कितने दिन में काम कंप्लीट होगा। मैंने कहा पहले दिन एक, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, तो एनवे दिन एन, यानी कि 15 दिन में काम कंप्लीट हो पाएगा, यानी कि डी ऑप्शन इस सवाल का सही जवाब है। ठीक है भाई, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं, ठीक है, समझ में आ रहा है, आगे बढ़ सकते, आगे बढ़ सकते क्या? चलिए इसको साफ करते हैं, आगे बढ़ते हैं। Amal can complete a job in 10 days and Bimal can complete it in 8 days. Amal, Bimal and Kamal together complete the job in 4 days and are paid a total amount of rupees 1000. If this amount is shared by them in proportion to their work, then Kamal's share in rupees. ठीक है भाई, तो अमल है, बिमल है और कौन है भाई, कमल है। अमल 10 दिन में काम कर सकता है, बिमल 8 दिन में काम कर सकता है। अमल, बिमल और कमल अगर मिलकर काम कर रहे हैं तो 4 दिन में काम कंप्लीट हो रहा है। अगर काम के आधार पर बंटवारा हो रहा है तो आपसे पूछ रहा है कि भैया कमल का हिस्सा बताइए, कमल का हिस्सा बताइए। कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। ये हो गया अमल, ये हो गया बिमल, ये हो गया आपका 10, ये हो गया आपका 8, हमने ये मान लिया 40, ये हो गया आपके पास 4, ये हो गया आपके पास 5। अब ये भी बोला है कि अगर ये तीनों मिलकर काम करते हैं, अगर ये तीनों मिलकर काम करते हैं तो ये काम कितने दिन में कंप्लीट कर सकते हैं भाई साहब? ये 4 दिन में काम कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहां पर ये 4 हो गया, चालीस अपॉन चार करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, 10 हो जाएगा। अब अमल अमल ही है ना, अमल की एफिशिएंसी चार है, बिमल की कितनी है, पांच है, तो चार और पांच तो यही हो गए, चार प्लस पांच, और चार प्लस पांच में क्या जोड़ेंगे दस हो जाए, मैंने कहा एक, यानी कि कमल की एफिशिएंसी कितनी होगी, एक। अच्छा अच्छा, अब मैं आपसे बोलता हूं कि अगर टोटल दस यूनिट के कितने बोल रहा है भैया, हजार रुपए देंगे, हजार रुपए देंगे भाई, तो भैया इस दस में से कमल कितना कर रहा है, एक ही तो कर रहा है, यानी कि एक की वैल्यू कितनी होगी भाई, सौ होगी। इसका मतलब हमारा जो आंसर है वो कितना है, सौ है, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन हमारे सवाल का सही जवाब है। ठीक है, सही जवाब है। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आप में से डाउट आ रहा है सर ये ऐसे कैसे कर, अरे बाबा Work And वेजेस पढ़ाया है मैंने, उसमें मैंने आपको बताया है कि अगर सबका काम करने का दिन सेम हो जाए तो बंटवारा एफिशिएंसी के आधार पर किया जा सकता है। तो इन तीनों की टोटल एफिशिएंसी कितनी है, दस यूनिट, तो दस यूनिट के मान लिए मैंने हजार रुपए। अब दस यूनिट की वैल्यू अगर हजार रुपए है तो कमल का निकालना है तो कमल तो एक यूनिट करता है, तो एक यूनिट के लिए कितनी हो गई, सौ हो गई, बात खत्म हो गई, सिंपल, सरल और आसान। ठीक है भाई, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब आपसे क्या बोल रहा है, tank has an inlet pipe and an outlet pipe. If the outlet pipe is closed, then the inlet pipe fill the empty tank in eight hours. If the outlet pipe is open, then the inlet pipe fills the empty tank in ten hours. If only the outlet pipe is open, then in how many hours the full tank become half full? अच्छा, मतलब क्या हो रहा है ना, यहां पर दो Pipes हैं, एक इनलेट एक आउटलेट। इनलेट मतलब पानी आता, आउटलेट मतलब पानी जाता। If outlet pipe is close, अगर आउटलेट पाइप क्लोज है मतलब इनलेट पाइप ओपन है। मैंने मान लिया ये इनलेट है, ठीक है, यह इनलेट है और ये आपका क्या है, आउटलेट है, ऐसा मान लिया, ठीक है ना। और एक आपका क्या है, इनलेट और आउटलेट दोनों साथ में काम कर रहे हैं, ठीक है, एक बार आपका इनलेट और आउटलेट दोनों साथ में काम कर रहे हैं, तो ये बात करते हैं। अच्छा एक चीज बताओ, बोल रहा है a tank has inlet pipe and outlet pipe, if outlet pipe is closed, outlet pipe close है यानी कि केवल कौन काम कर रहा है, इनलेट पाइप काम कर रहा है, यानी ए काम कर रहा है, ठीक है, तो टैंक कितने घंटे में भर रहा है भैया, आठ घंटे में, ठीक है सर। अगर आउटलेट पाइप भी ओपन हो तो इनलेट पाइप को भरने में कितना समय लगता है, दस घंटे, तो वो भर रहा है, फिल्स द एम्प्टी टैंक, यानी कि यहां पर ये दोनों मिलकर भी पॉजिटिव Work कर रहे हैं, टंकी भर रही है, खाली नहीं हो रही है, तो इनको कितना समय लग रहा है सर, दस लग रहा है। तो मैंने कहा इनका एलसीएम ले लो भाई साहब, ये कितना हो गया चालीस, ये कितना हो गया पांच, ये हो गया चार। अब मैंने बोला भैया एक की एफिशिएंसी पांच और ए और बी की मिलाकर चार, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि बी इसमें नेगेटिव, नेगेटिव काम कर रहा है। बी की एफिशिएंसी क्या है, नेगेटिव है ना, क्यों? क्योंकि वो आउटलेट पाइप है। अच्छा, तो मैंने बोला पांच में ऐसा क्या करें कि चार आ जाए, मैंने कहा एक काम कर दो, यानी बी की जो एफिशिएंसी है वो कितनी आ गई, एक आ गई। बी की एफिशिएंसी कितनी आ गई सर, एक आ गई। अब आपसे क्या बोल रहा है, if only the outlet pipe is open, यानी बी की बात कर रहा है, then in how many hours the full tank become half full, यानी कि भरी हुई टंकी आधी कितनी देर में हो जाएगी अगर बी ओपन है, आउटलेट पाइप ओपन है, क्योंकि ये काम करेगा ना। ठीक है सर, तो 40 का आधा 20, इसको खाली करना है, ये एक यूनिट जो है बाहर फेंकता है, एक यूनिट बाहर फेंकता है, तो भैया इसको कितने लग जाएंगे, एक यूनिट क्या, एक यूनिट पर आवर फेंकता है, तो इसको कितने घंटे लग जाएंगे, 20 घंटे लग जाएंगे, है ना। अगर ये एक यूनिट पर आवर बाहर फेंकता है, 20 यूनिट फेंकने के लिए कितना लग जाएगा, 20 घंटे लग जाएंगे। तो इस सवाल का सही जवाब कितना है, 20 है। कितना है भाई, 20 है। समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी तरह की नहीं है ना। अगर बेसिक सेशन देखें तो ये सवाल तो आपके लिए बहुत ही आसान है भाई, इसमें कुछ है ही नहीं। समझ में आ रहा है भाई? आगे बढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस सवाल को बहुत ध्यान से बहुत अच्छे से पढ़ो जल्दी से। Three workers working together need 1 hour to construct a wall. The first worker working alone can construct the wall twice as fast as the third worker and can complete the task an hour sooner than the second worker. Then the average time taken in hours by the workers when working alone to complete the wall is. तो यहां पर क्या है ना, यहां पर तीन वर्कर्स हैं और वो तीनों अगर साथ में काम करते हैं तो एक घंटे में उस दीवार को बना सकते हैं। पहला वर्कर जो है अगर वो अकेले काम करता है तो वो तीसरे वर्कर के मुकाबले दुगनी तेजी से करता है। दुगनी तेजी से करने का मतलब ये है कि अगर तीसरे वर्कर को दो दिन लगते होंगे तो इसको एक ही दिन लगता होगा। किसको? पहले वर्कर को। अच्छा, और साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि वो दूसरे वर्कर से, कौन? पहला वर्कर, पहला वर्कर जो है वो दूसरे वर्कर से एक घंटे कम समय लेता है। ठीक है सर, आपसे बोल रहा है कि अगर ये तीनों अकेले अकेले काम करते, करते हैं तो जो समय लगता है उसका एवरेज कितना होगा, है ना। मतलब ये तीनों जब अकेले अकेले काम करते हैं तो उनका जो आपने टाइम मानोगे उसका एवरेज पूछ रहा है, उसका एवरेज पूछ रहा है। कैसे निकालेंगे सवाल को, कैसे करेंगे, ध्यान से देखेंगे। तो मैंने बोला यहां पर सर ए है, यहां पर बी है, यहां पर सी है और यहां पर ए बी सी है, ए बी सी है। अब यहां पर मैंने कहा सर ए बी सी अगर मिलकर काम कर रहे हैं तो उनको एक घंटे का समय लगेगा। उनको कितना समय लगेगा? एक घंटे का समय लगेगा। ठीक है सर। अब ए के बारे में जानकारी ये है कि ए जो है वो तीसरे वर्कर के मुकाबले दुगनी तेजी से काम करता है। इसका मतलब ये हो गया कि इसको अगर टू एक्स आवर्स लग रहे होंगे तो इसको सिर्फ एक्स आवर्स लग रहे होंगे। अगर ये टू एक्स घंटे में काम करता होगा तो ये एक्स घंटे में काम कर देगा, दुगनी तेजी से कर रहा है ना। अच्छा अच्छा अच्छा, तो आधा समय लेगा। हाँ हाँ हाँ, ठीक ठीक। और इसी के बारे में, इसी के बारे में इसके साथ तुलना करते समय क्या बोला है कि इसके मुकाबले ये एक घंटे कम समय लेता है। इसका मतलब इसका टाइम कितना होगा, एक्स प्लस वन होगा। तो ये हो गया एक्स आवर्स, इसका हो गया एक्स प्लस वन आवर्स। अच्छा, यहां से, यहां से क्या आप एबीसी का टाइम निकाल सकते हो? हाँ निकाल तो सकते हैं, है ना। अच्छा आप एक चीज बताओ, अगर ये पूरा काम एक्स आवर्स में करता है तो एक घंटे में कितना करता होगा, वन बाय एक्स। ये पूरा काम अगर एक्स प्लस वन आवर्स में करता है तो एक घंटे में कितना करता होगा, one upon x plus one.
ये पूरा काम अगर टू एक्स आवर्स में करते हो तो एक घंटे में कितना करते हो, वन अपॉन टू एक्स। अच्छा, और ये तीनों मिलकर पूरा काम एक घंटे में करते हैं तो एक घंटे में कितना कर दूँगे, वन अपॉन वन। अच्छा, तो ये आपस में बराबर होगा, हाँ ए बी सी, ये भी ए बी सी। अच्छा ठीक है सर, अब क्या करें सर, अब एलसीएम ले लेते हैं। तो यहाँ पर एलसीएम कितना आएगा sir, two x, x plus one, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, two times of x plus one. यहाँ पर कितना आ जाएगा सर आपका टू एक्स, यहाँ पर कितना आ जाएगा sir x plus one is equal to यहाँ पर वन है। अब ध्यान से समझने की कोशिश करना, अब ध्यान से समझने की कोशिश करना। अब यहाँ पर अगर हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इसको यहाँ पर देखो तो ये टू एक्स और टू एक्स और एक्स कितना हो गया, आ, दो दो चार एक पाँच, तो ये हो जाएगा आपके पास में फाइव एक्स, और यहाँ पर क्या होगा दो और ये कितना हो जाएगा तीन, इज इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास में टू एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा प्लस का टू एक्स। अब एक तरफ कर लो तो टू एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स माइनस का थ्री एक्स माइनस का three is equal to zero. अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई भाई साहब। तो यहाँ पर x की वैल्यू निकालनी है मान लो, तो x की वैल्यू कितनी होगी आपकी थ्री हो जाएगी, प्लस माइनस तीन का माइनस तीन का स्क्वायर। अच्छा ये फॉर्मूला अगर आपको नहीं मालूम है तो मैं बता दूं, minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. ये फॉर्मूला हम तब इस्तेमाल करते हैं जब equation a x square plus b x plus c is equal to zero होती है। ए बी सी क्या है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए है, एक्स का कोफिशिएंट बी है, सी यहाँ पर कांस्टेंट टर्म है। तो अगर हम यहाँ पर इसको कंपेयर करके यहाँ लिखें तो यहाँ पर कितना होगा, three plus minus minus three का स्क्वायर कितना होगा नाइन, माइनस करेंगे इस वाले माइनस हो जाएगा प्लस टू थ्री ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका, अच्छा फोर ए सी होता है ना, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आपके पास में प्लस हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा और अपॉन टू ए टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू कितनी आएगी थ्री प्लस माइनस ये हो जाएगा आपके पास में थर्टी थ्री, ठीक है ना, अपॉन यहाँ पर कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा। अच्छा एक्स क्या है, मैंने कहा एक्स तो टाइम है, एक्स तो टाइम है, क्या टाइम नेगेटिव हो सकता है, नहीं हो सकता, यानी कि थ्री माइनस वाला पार्ट नहीं ले सकते, थ्री प्लस वाला पार्ट लेंगे। तो ये हो जाएगा x is equal to three plus root thirty three upon four. तो ये एक्स की वैल्यू आ चुकी है भाई साहब। पूछा क्या है, पूछा यह है कि ये तीनों अकेले अगर काम करते हैं तो जितना समय लेते हैं उसका एवरेज बता दो, यानी इस तीनों चीजों का एवरेज बताना है। तीनों चीजों का एवरेज बताना है यानी कि इन तीनों को ऐड करके तीन से डिवाइड कर दो, टू एक्स और x, three x plus x, four x, तो four x plus one upon three की वैल्यू बतानी है, ठीक है सर। तो मैंने यहां पर ये देखा कि अगर मैं फोर को इधर भेज दूं तो मैं यहां पर बोल सकता हूं कि फोर एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी है, वो है आपकी three plus root thirty three. हाँ सर वो तो है।
वो तो है। अगर मैं यहाँ पर फोर एक्स प्लस वन चाहता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं प्लस वन कर दूंगा तो यहाँ भी वन ऐड करना पड़ेगा, यहाँ भी वन ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर फोर एक्स प्लस वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, root thirty three plus four. तो ये आ जाएगा आपके पास में root thirty three plus four और नीचे क्या है, तीन है, यानी कि ये जो वैल्यू है वो root thirty three plus four upon three के बराबर है। ठीक है, टेंशन की कोई बात नहीं है, आप इसको एक्स के लिए यहाँ भी पुट कर सकते हो कि फोर इंटू समथिंग, ठीक है, प्लस वन अपॉन थ्री करोगे तो भी आंसर आ जाएगा। मैंने बस आपको ये बताया कि फोर एक्स इधर कर दिया तो फोर एक्स किसके बराबर हो गया, three plus root root thirty three के बराबर हो गया। अब दोनों तरफ वन ऐड कर दिया तो ये root thirty three plus four हो गया, है ना। तो यानी कि फोर एक्स प्लस वन की वैल्यू कितनी हो गई, root thirty three plus four upon three. यही तो एवरेज है, यही तो इन तीनों का क्या है, एवरेज है, यही तो पूछ रहा था, यही आपका क्या है, आंसर है। यानी कि root thirty three plus four upon three, root thirty three plus four upon three, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब है, फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब है। एक बार देख लो इस सवाल को, एक बार देख लो इस सवाल को। मैंने जो time and work आपको पढ़ाया उसमें एक सवाल मैंने ऐसा कंपैरिजन बेस्ड जो सवाल थे उसमें एक इस तरह का सवाल करवाया है, है ना, एबीसी वाला, और वो बहुत सारे बच्चों को डाउट आता है, बहुत सारे बच्चों को डाउट आता है। वैसे ही कुछ मिलता जुलता ये सवाल है, बस इसमें एक नई चीज पूछ ली है एवरेज, कि time and work का कॉन्सेप्ट लग रहा है उसमें एवरेज पूछ लिया, तो दो चैप्टर के कॉन्सेप्ट को मिलाकर एक सवाल बन गया। ठीक है, बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत कोई परेशानी। और दूसरा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कॉन्सेप्ट भी इसमें लग गया तो वो भी आपका कवर हो गया। तो तीन कॉन्सेप्ट का यूज हुआ है यहाँ पर, time and work, उसमें एलसीएम लेना आना चाहिए, ठीक है, अगर एलसीएम लेना आपको नहीं आता तो यहाँ, हालांकि यहाँ पर हमने एलसीएम लेने लिया नहीं क्योंकि कांस्टेंट वैल्यू नहीं थी, है ना। तो आपका time and work का कॉन्सेप्ट यूज हुआ है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कॉन्सेप्ट यूज हुआ है, साथ ही साथ एवरेज का कॉन्सेप्ट यूज हुआ है, और सारे कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल सिंपल आसान आसान से कॉन्सेप्ट है। ठीक है भाई, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी तरह की, ये सवाल समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत, ठीक है। अब आपकी बारी है, आपको मैं एक सवाल दे रहा हूं, बहुत ही आसान सा ईजी सा सवाल है और मुझे उम्मीद है कि आपसे बन जाएगा। और ये करने के बाद आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर मुझे देना है और वहां पर मैं आपको रिप्लाई करूंगा कि आपका जवाब सही है या गलत है। सो सवाल बहुत आराम से अच्छे से पढ़ लीजिए कि John takes twice as much time as Jack to finish a job. Jack and Jim together take one third of the time to finish the job than John takes working alone. Moreover, in order to finish the job, John takes 3 days more than that taken by 3 of them working together. In how many days will Jim finish the job working alone? आपके पास ऑप्शंस हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी सेंट्रल या स्टेट का कोई भी गवर्नमेंट जॉब की आप तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हैं जहां पर आपको मैथ्स, रीजनिंग, बैंकिंग अवेयरनेस चीजें पूछी जाती हैं, आपको कहीं नहीं जाना है, आपको सिर्फ इस चैनल पर आना है। यहाँ पर आपको पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है और वो भी क्वालिटी कंटेंट है, आप चेक कर सकते हो। ठीक है, तो आपको पूरा सिलेबस यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, पूरा सिलेबस आपका सिस्टमेटिक तरीके से कवर करवाया जाएगा।
और आपको आपको ऐसा नहीं कि एक आध चैप्टर मिलेंगे, सारे चैप्टर मिलेंगे, सारे चैप्टर मिलेंगे, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट मिलेंगे, उसका डीपीपी भी मिलेगा, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको सिर्फ क्या करना है, एग्जाम का नाम डालना है, टॉपिक का नाम डालना है, सर्च करना है, आपको पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने खुल जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे आपके लिए बहुत अच्छे और बेहतरीन सेशन लाने वाला हूँ। Thank you so much.